Good morning to all of you in my YouTube channel touch exam. हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे light, chapter light, और ये वीडियो का Part-1 होगा, ठीक है। ये polytechnic के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। polytechnic के, के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये सिक्स, सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने मार्क्स का? तो 6 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं polytechnic 2nd Semester में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप मेरे YouTube चैनल पे अगर न्यू हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, ठीक है। हम इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ेंगे वो मैं बता देना चाहता हूँ। First of all definition of light, light का definition. Second reflection of light, reflection of light में पढ़ेंगे हम लोग टाइप्स ऑफ Reflection और लॉ ऑफ Reflection, दो चीज़। And third Refraction of light, तो Refraction of light में फर्स्ट कॉज ऑफ Reflection और सेकंड लॉ ऑफ Refraction, दो चीज़ हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। First of all definition of light, हम यहाँ से Definition of light का देखेंगे, ठीक है। लाइट का डेफिनेशन तो क्या है? It is the form of energy which enables us to see things present around us, ठीक है। क्या मतलब बोल रहा है, जो लाइट है वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो हम लोग को क्या मदद करता है, हम जितने भी अगल-बगल के वस्तुएँ हैं, जितने भी थिंग्स हैं अराउंड अस, हमारे अगल-बगल, उसको देखने में मदद करता है, क्लियर। और ये क्या है, it always travel in a straight path, जो लाइट है वो ऑलवेज स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है। ऐसा नहीं कि लाइट ऐसे जिगजैग जिगजैग लाइन में ऊपर नीचे ऐसे ऐसे करेगा। जब भी लाइट ट्रेवल करेगा तो वो एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करेगा, ओके, ये बात ध्यान में रखिएगा। अब सेकेंड पार्ट है Reflection of light, ठीक है। Reflection of light, यहाँ पे स्पेलिंग ध्यान दीजिएगा, Reflection और Refraction दोनों अलग चीज है। फर्स्ट ऑफ ऑल Reflection है, ठीक है, स्पेलिंग मैं रिवाइज कर दे रहा हूँ, R E F L E C T I O N, ये Reflection of light है, ठीक है। आगे हम लोग Refraction of light पढ़ेंगे। तो Refraction of light क्या होता है, when a light is incident on a smooth surface it return back in the same medium, this phenomena of light is called Refraction of light. बोल रहा है जब कभी भी इंसिडेंस ऑफ लाइट, एक इंसिडेंस कहीं से भी लिखना हुआ है, अगर वो कोई स्मूथ सरफेस पे टकराती है तो वो क्या होगा, रिटर्न्स बैक हो जाएगा सेम मीडियम में, ठीक है। और यही फेनोमेना को हम लोग बोलते हैं Reflection. क्या बोलते हैं, Reflection बोलते हैं। जब भी कोई लाइट स्मूथ सरफेस, ठीक है, में टकराती है, टच होती है, तो वो उस वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर बैक चला जाता है, उसी फिनोमेना को बोलते हैं Reflection of light. चलिए हम डायग्राम आगे है, डायग्राम में हम देखेंगे कि कैसे क्या होता है Reflection of light. यहाँ पे देखिए इंसिडेंट रे, ये जो रे है ये, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ इंसिडेंट रे, मतलब यहाँ से स्टार्ट हुआ है। आप मान लीजिए यहाँ पे एक टॉर्च है, यहाँ पे नहीं मतलब फॉर्म यहाँ से लाइट निकल रहा है, मान लीजिए टॉर्च है, ठीक है, यहाँ से लाइट निकल रहा है और वो इंसिडेंट्स की ओर होके यहाँ पे देखिए एक स्मूथ सरफेस लगा हुआ है, स्मूथ सरफेस, अब यहाँ से स्ट्राइक करके टकरा कर ये इधर चला गया, ठीक है, बैक हो गया। तो वही है ये इंसिडेंट रे, यहाँ पे ये इंसिडेंट रे निकला जहाँ से सोर्स ऑफ लाइट, ये इसको बोलेंगे इंसिडेंट रे, और यहाँ से इधर जो जाएगा बैक होकर स्मूथ सरफेस से टकराकर उसे बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे, हरदम याद रखिए। और ये जो बीच में लाइन होगा, ये बीच में जो है लाइन वो है नॉर्मल, क्या है नॉर्मल, ये दोनों के बीचों बीच ये होगा, ठीक है, इसके बीचों बीच इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में होगा नॉर्मल, ओके। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, जो नॉर्मल है तो यहाँ से यहाँ जो एंगल होगा इधर इंसिडेंट रे के तरफ, तो इसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या बोलेंगे? Angle of incidence. उसके बाद रिफ्लेक्टेड रे के तरफ जो एंगल होगा, रिफ्लेक्टेड रे की तरफ, उसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ Reflection. क्लियर? ठीक है। अब एक चीज और ध्यान देने की बात है, यहाँ पे लिखा हुआ है वेयर, वेयर एंगल आई, ठीक है, मतलब क्या हुआ एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल, ये फिर नीचे दिया है एंगल ऑफ रेसिडेंस Reflection, तो ये क्या होगा, ये angle R is equal to angle of reflection, ठीक है। आई मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस और R means angle of reflection. ये ध्यान में रखिएगा क्योंकि आगे इसका बहुत ही इंपॉर्टेंस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट है टाइप्स ऑफ Reflection. एक चीज ध्यान दीजिएगा, हम आपको पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपको मैं समझाऊं, ठीक है, पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आपको मैं समझाऊं, आप समझ जाएंगे, ध्यान से देखिए आपको जरूर समझ में आएगी, ठीक है। देखिए टाइप्स ऑफ Reflection में टाइप्स ऑफ Reflection मतलब Reflection कितने टाइप के होते हैं, तो Reflection there are two types of reflection, दो टाइप के Reflection होते हैं मेनली, ठीक है। कौन कौन सा वो हम लोग देखेंगे। First of all regular reflection, ठीक है, क्या रेगुलर Reflection, यहाँ छूट गया है, यहाँ पे होगा ई रेगुलर, इरेगुलर Reflection, ठीक है, Reflection, first of regular reflection और सेकंड इरेगुलर Reflection, ठीक है। आप इसको अपने कॉपी में नोट करते जाएं। ये जो टॉपिक यहाँ पे कंटेन किया गया है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थ्योरी पार्ट में, और थोड़े मोड़े इससे न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो थ्योरी भी इंपॉर्टेंट है इनका, सिर्फ polytechnic के लिए भी नहीं, और भी जितने examination है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बात ध्यान दीजिएगा। तो चलिए first regular reflection. Regular reflection क्या होता है वो देखेंगे। When a beam of a parallel light ray is incident on a smooth surface and plane surface, then the reflected ray will also be parallel, ठीक है। This types of reflection is called regular reflection, ठीक है। एक बार फिर से आप इसको डेफिनेशन को पढ़िएगा, आपको ये डेफिनेशन याद हो जाएगा, ठीक है। बोल रहा है जब कभी भी पैरेलल रे, देखिए ये, देखिए ये, ये पैरेलल है ना, ये सब सब ये इंसिडेंट रे इधर से इंसिडेंट आया है, इंसिडेंट, ठीक है, इंसिडेंट आया है, इधर से जा रहा है, ठीक है। तो ये सब क्या आपस में पैरेलल है, पैरेलल है ना। तो बोल रहा है जब कभी भी ये इंसिडेंट रे किसी स्मूथ सरफेस पे टकराएगा, कब? स्मूथ सरफेस पे, तो जो एंगल ऑफ Reflection होगा, मतलब ये Reflection होगा वो भी क्या होगा, पैरेलल होगा, ठीक है। तो पैरेलल होगा उस टाइम हम बोलेंगे रेगुलर Reflection. क्या बोलेंगे? रेगुलर Reflection. फिर से मैं बता रहा हूं, जब कभी भी पैरेलल रेज, पैरेलल रेज एक दूसरे से पैरेलल रेज किसी स्मूथ सरफेस पे टकराता है, ये ध्यान दीजिएगा, स्मूथ सरफेस, पैरेलल और स्मूथ मतलब चिकना सरफेस पे, रफ नहीं, स्मूथ सरफेस पे, तो वो बैक हो जाता है उसी पैरेलल रे के जैसा, ठीक है। तब हम इसे बोलेंगे रेगुलर Reflection. क्या हुआ? रेगुलर Reflection हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है इरेगुलर Reflection. क्या? इरेगुलर Reflection. इसमें क्या है, when a beam of a parallel light rays incident on a rough surface, ठीक है, यहाँ पे देखिए रफ सरफेस है, वहां स्मूथ सरफेस था, then the reflected ray are scattered, scattered in all direction, uh, such that not parallel, ठीक है, क्या होगा, नॉट पैरेलल होगा। This type of reflection is called irregular reflection, ठीक है। वही बात है जो फर्स्ट में था, वहां पे सिर्फ स्मूथ सरफेस था और पैरेलल था, बट यहाँ नॉन पैरेलल होगा, ठीक है। चलिए इसको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इरेगुलर Reflection कैसे होता है। देखिए जब कभी भी लाइट आएगा तो वो हरदम पैरेलल ही आता है, ठीक है, पैरेलल ही, उसका रेज ऑफ लाइट जो होता है वो सारा पैरेलल होता है। बट जब कभी वो, वो स्मूथ सरफेस में, smooth, sorry, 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 rough surface से टकराएगा, रफ सरफेस मतलब उबड़ खाबड़ सरफेस से, तो क्या होगा ना, जो भी टकराएगा उसका डायरेक्शन सब चेंज हो जाएगा, ठीक है, डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए पैरेलल, तो ये सब जो इंसिडेंट था ये सब तो पैरेलल है, ये देखिए चारों, बट ये जो जब रिफ्लेक्ट हुआ तो क्या हुआ, एक इधर चल गया, इधर चल गया, इधर चल गया, इधर चल गया, मतलब डायरेक्शन उसका अलग हो गया। तो इसको हम बोलेंगे इरेगुलर Reflection. क्लियर, क्या बोलेंगे, इरेगुलर Reflection. आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट, लॉज ऑफ Reflection, क्या है इसमें, लॉज ऑफ Reflection, यहाँ पे है लॉज ऑफ Reflection. देखिए लॉज ऑफ Reflection में दो लॉज होते हैं Reflection के, ध्यान में रखिएगा। ये हम लोग नाइन टेन से पढ़ते हुए आ रहे हैं और हम लोग को यहाँ भी पढ़ना है, तो चलिए अच्छी बात है कि एक ही चीज़ हम लोग को बार-बार पढ़ना है, उससे हम लोगों का रिवीजन हो जा रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखेंगे लॉज ऑफ Reflection, क्या है laws of reflection. Laws of reflection में फर्स्ट लॉ हम लोग देखेंगे, ये फर्स्ट लॉ हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो क्या है first law, the angle of incident is always equal to angle of reflection, ठीक है। ये बोल रहा है एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होगा, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा वो हरदम इक्वल होगा angle of, angle of reflection का। चलिए इमेज में देखते हैं। फर्स्ट लॉ बोल रही है, क्या बोल रही है कि एंगल ऑफ इंसिडेंट, ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा वो हरदम इक्वल होगा एंगल ऑफ रेसिडेंस का, ठीक है, हरदम इक्वल होगा एंगल ऑफ रेसिडेंस का, Reflection का, ठीक है। तो आप ये ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है I is equal to R, I is equal to R, therefore what, angle of incidence, angle of incidence is equal to angle of reflection, ठीक है, ये angle of incidence equal to angle of reflection. चलिए सेकंड लॉ क्या बोल रहा है, सेकंड लॉ बोल, सेकंड लॉ बोल रहा है क्या, the incident ray, the normal, sorry, the reflected ray and the normal to the reflecting surface at the point of incidence all lies in the same direction, ठीक है। ये देखिए क्या बोल रहा है, इसमें कितने चीज को ये कवर किए हैं वो दे ध्यान में रखिएगा। First the angle incident ray, ये इंसिडेंट रे, ठीक है। सेकंड रिफ्लेक्टेड रे, ये रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल, और ये normal to the reflecting surface, यहाँ पे reflecting surface at the point of incidence, at the point of incidence all lies in same plane, ठीक है। तो बोल रहा है ये सब जो है ऑल लाइज करता है सेम प्लेन पे, तो वो सही बात है। देखिए यहाँ पे angle incident ray, reflected ray और ये नॉर्मल, और ये जो जहाँ मिल रहा है ये पॉइंट, ये पॉइंट, ठीक है, ये तीनों कहाँ पे लाई कर रहा है भाई, कहाँ पे, एक प्लेन पे, ठीक है, एक प्लेन पे। आप अगर कंप्यूटर या मोबाइल के स्क्रीन पे देख रहे होंगे तो आपको ये दिख रहा होगा कि नहीं, ये सब जो तीनों है angle of incidence, reflected ray और और ये नॉर्मल, ये तीनों एक ही प्लेन में लाइज कर रहा है, एक ही प्लेन में, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे, अब यहाँ पे नोट, एक नोट है, हम इसको देखेंगे क्या ये बोल रहा है, ठीक है। नोट है, when a ray of light incident normal on the surface then it back in the same path as shown in below, ठीक है। बोल रहा है जब कभी भी इंसिडेंट नॉर्मल होगा, नॉर्मल कहने का मतलब 90 डिग्री से, ठीक है, जब कभी भी इंसिडेंट, अगर ये इंसिडेंट आ रहा है और ये कोई सरफेस पे 90 डिग्री पे टकरा रहा है, ठीक है, तो जो क्या होगा, इंसिडेंट जो होगा वो उसी पाथ में बैक हो जाएगा, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा, ये जो इंसिडेंट रे है, ठीक है, ये इंसिडेंट रे और ये रिफ्लेक्टेड रे, ये दोनों क्या होगा, एक ही पाथ से बैक हो जाएगा। इसके लिए ऐसे करके ऐसे रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, ओके। ये जब भी होगा, अगर ये नॉर्मल 90 डिग्री में आ रहा है तो याद रखिएगा ये उसी पाथ में रिटर्न हो जाएगा। जैसे फिर से मैं बता रहा हूँ, देखिए यहाँ इंसिडेंट रे आ रही है, ठीक है, आ रही है इंसिडेंट रे, और यहाँ पे स्ट्राइक किया, ठीक है। अब क्या होगा, स्ट्राइक किया तो इसी पे ये यही पाथ से, जो पाथ से आया है, ना कि कोई दूसरा पाथ चूज करेगा, ये पाथ ये पाथ, ऐसा नहीं है, ठीक है, जो पाथ से आया है उसी पाथ से बैक हो जाएगा। तो हम लिख दे रहे हैं इंसिडेंट रे और ये फिर रिफ्लेक्टेड रे, क्लियर, ये बात ध्यान में रखिएगा। चलिए आप इसको नोट कर ले अपने कॉपी में, क्योंकि बाद में भी आप इसका रिवीजन कर पाए, ठीक है। अब देखिए Reflection पढ़ लिए, अब सेकंड है हम लोग को पढ़ना है, वो क्या है, रिफ-, Refraction of light. क्या, Refraction of light. तो यहाँ Refraction of light बोल रहे हैं, तो when a ray of light travels और passed from one transparent medium to another transparent medium, this direct, this its direction is change, this phenomena is called refraction of light, ठीक है। देखिए ध्यान से क्या बोल रही, जब कभी भी क्या होगा, अगर एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट का रे ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, लाइट अगर ट्रेवल कर रहा है तो उस सिचुएशन में क्या होता है, Refraction of light होता है। उस फेनोमेना को हम लोग बोलते हैं Refraction of light. तो क्या वही फिर से देखिए, when a ray of light travel और pass from one transparent medium to another transparent medium, this its direction is change, this phenomena is called refraction of light, ठीक है। अब ये कैसे, वो हम इमेज के तौर पे समझा रहे हैं, आप देखिए यहाँ पे हम बताना चाह रहे हैं। देखिए दो टाइप का मीडियम होता है, एक होता है ट्रांसपेरेंट और एक होता है, अ, ऑपेक्यू। ऑपेक्यू ट्रांसपेरेंट क्या होता है, जिससे कि लाइट, ये ट्रांसपेरेंट मीडियम है, हम इसे लाइट दिए तो इधर भी पास हो गया, बट ऑपेक्यू में क्या होता है, हम इधर लाइट दिए तो इधर पास नहीं हुआ, ठीक है, ये पे रुक गया या तो रिफ्लेक्ट हो गया। जैसे मिरर एग्जाम्पल है ऑपेक्यू का, जैसे सिल्वर, गोल्ड, जितने भी मेटल है, ठीक है, वुड, लकड़ी, ठीक है, ये सब जो एग्जाम्पल है वो ऑपेक्यू का है, इसमें लाइट पास नहीं कर पाते। बट अगर इसका एग्जाम्पल तो क्या, glass, glass slab, water, kerosene, liquid जितना भी है, ठीक है, नॉर्मली।
वो सब क्या है, ट्रांसपेरेंट मीडियम है। तो ट्रांसपेरेंट होगा तभी वो Refraction of light उसमें दिखेगा, वरना नहीं दिखेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे इमेज से हम समझा रहे हैं आपको कि Refraction of light क्या होता है। देखिए यहाँ पे एक बाउंड्री है, ये बाउंड्री लाइन है, यहाँ पे सबस्टांस वन या तो मीडियम वन है और ये मीडियम टू है, ठीक है। अब देखिए क्या है, इंसिडेंट रे यहाँ से आई और रिफ्लेक्टेड रे इधर चल गया। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस हो रहा है, क्या हो रहा है वो देख लीजिए कि यहाँ पे इसका डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है। डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है मतलब मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, अगर ये इंसिडेंट रे यहाँ से आ रहा है तो इसको इधर से ऐसे जाना चाहिए था सीधा, बट ये क्या हो गया, ये मुड़ गया, क्या हो गया, ये मुड़ गया। तो यही जो बैंड्स होता है लाइट जो होता है बैंड्स होता है लाइट का, उसी को बोलते हैं Refraction. Refraction के लिए क्या क्या होना चाहिए, दो मीडियम होना चाहिए, ठीक है, और वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ठीक है, तभी Refraction का फिनोमेना होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब इसमें काउज पढ़ेंगे। काउज क्या पढ़ेंगे कि ये जो रिफ्लेक्टेड रे का रिफ्लेक्टेड रे है वो कब क्या कितना मुड़ेगा, कब आगे भागेगा, कब मतलब ऊपर होगा, ये बड़ा होगा, ये छोटा होगा, ये हम लोग आगे केस में देखेंगे, ठीक है। तो केस है वो देखिए क्या है। केस वन है, when a ray of light travel from rarer medium to denser medium. जब कभी भी रे ऑफ लाइट ट्रेवल करेगा rarer medium to denser medium, it bends toward the normal as shown below. ये बैंड्स हो जाएगा नॉर्मल की ओर, ठीक है, ठीक है। वो देखिए डायग्राम में दिया हो गया, देखिए कैसे यहाँ पे बोल रहा है कब, जब रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की ओर जाएगा तो जो रे ऑफ रिफ्लेक्टेड रे होगा वो क्या होगा, नॉर्मल की तरफ सट जाएगा, नॉर्मल की तरफ आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे angle I, angle of incidence इधर से आया, इसको जाना चाहिए था ऐसे, सॉरी सॉरी इसको जाना चाहिए था ऐसे, ठीक है, बट ये क्या हो गया, ऐसे आ गया, आ गया ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, बैंड्स ऑफ लाइट हुआ, बैंड्स ऑफ लाइट हुआ, हुआ ना। तो ये देखिए क्या हुआ, यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है ये आई और ये एंगल ऑफ Reflection है वो क्या है, दोनों देखिए एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे बड़ा है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्टेड जो है वो छोटा हो गया। देखिए अगर आप देखेंगे भी एंगल को मेजर भी करेंगे और आपको यहाँ डेविएशन भी दिख रहा होगा, यहाँ से जब वो बाउंड्री पे टच कर रहा है दूसरे मीडियम का, वहीं से डेविएशन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखिएगा, जब रेयरर से डेंसर की ओर रे ऑफ लाइट पास करेगा, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की ओर, तो ये नॉर्मल की ओर आकर्षित होगा, मतलब नॉर्मल्स की तरफ चल जाएगा, नॉर्मल के टुवार्ड्स द नॉर्मल की ओर चला जाएगा, ठीक है। अब सेकंड क्या है वो देखिए, हम यहाँ दो मीडियम लिए हैं, वो क्या क्या है वो आप देख लीजिए, फिर से देख लीजिए क्या क्या है। यहाँ पे है फर्स्ट मीडियम एयर, ये एयर है, और सेकंड मीडियम जो है वो ग्लास है, ठीक है। तो ये रेयरर मीडियम हो गया और ये डेंसर मीडियम हो गया, ठीक है। चलिए आगे, ये केस टू है, ये केस टू है when a ray of light travel from a denser medium to rarer medium. यहाँ पे भी लाइट का ट्रैवल होगा, कब, डेंसर मीडियम पर, यहाँ डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की ओर, ठीक है। It it then it bends away, वहां पे टुवार्ड था, टुवार्ड, और यहाँ पे away from the normal as shown below. हम देखिए नीचे में डायग्राम में उसमें हम देख रहे हैं कैसे, आप देखिए दिखा दे रहे हैं आपको, आप देख लीजिए एक बार फिर से, देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पे क्या डेंसर मीडियम है पहले और रेयरर मीडियम है, ठीक है, दो मीडियम होना चाहिए Refraction के लिए। तो यहाँ पे देखिए डेंसर मीडियम ऊपर है और रेयरर मीडियम नीचे, ठीक है। तो यहाँ पे जो इंसिडेंट रे आ रहा है उसको जाना चाहिए था कैसे, ऐसे करके भाई सीधा, देखिए ये सीधा है, बट ये क्या हो गया, अवे फ्रॉम नॉर्मल हो गया। मतलब जब डेंसर से रेयरर की ओर जाएगा तो ये हो जाएगा away from from normal, okay, away from normal, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे बोल रही है, क्या बोल रहा है, angle I equal to angle of incident और angle R is equal to angle of reflection. तो वही बात है, आपको दिखा देना चाहते हैं। देखिए यहाँ से देख लीजिए, ये जो एंगल है इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाएगा वो एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा, आई से डिनोट करेंगे, और रिफ्लेक्टेड रे जो नॉर्मल से एंगल बनाएगा उसको आर से रिफ्लेक्ट करेंगे। ये तो है, वही है एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction, ठीक है, रिफ्रैक्टेड, इंसिडेंट नहीं। चलिए केस थ्री क्या है, केस वन केस टू समझ गए, ठीक है, बट केस थ्री क्या है वो देखिए, ये स्पेशल केस है, ठीक है, स्पेशल केस में आता है। When a ray of light passing from one medium to another medium, ठीक है, यहाँ भी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पास हो रहे हैं, ठीक है, incident incident normal on the surface separating the two media, then it direction not change, it pass straight as shown below, ठीक है। ये बोल रही जब कभी भी 90 डिग्री पे कोई भी कोई भी रे ऑफ लाइट स्ट्राइक करेगा कोई दूसरे मीडियम में, तो वो वही मीडियम में सीधा नीचे चला जाएगा, ठीक है, उसमें कोई डेविएशन नहीं आएगा। डेविएशन नहीं आएगा मतलब देखिए यहाँ पे सीधा आया और ये सीधा ऐसे चला भी गया, ठीक है। नहीं तो आप बोलते सर यहाँ पे ये बता रहे हैं, यहाँ पे ऐसे सीधा आया सर, इसको तो ऐसे मुड़ना चाहिए था या तो ऐसे मुड़ना चाहिए था, बट यहाँ का डेविएशन नहीं हुआ। तो एक बात ध्यान रखिएगा, ठीक है, या तो वो Reflection रहे या Refraction रहे, ठीक है, दोनों में जब 90 डिग्री में आएगा।
जो Reflection में क्या होता था, 90 डिग्री में आता था तो उसी में आया और उसी पाथ में बैक चला जाएगा। बट रिफ्रैक्टेड में क्या होगा, अगर वो 90 डिग्री पे आया है तो इसी में चला जाएगा, क्योंकि ट्रांसपेरेंट मीडियम है, इसमें लाइट ट्रेवल करता है, कर सकता है, इसीलिए इसमें लाइट सीधा सीधा चला गया। तो इसमें मान लीजिए क्या होगा, अब देखिए यहाँ पे हो रहा है, <clears throat> अगर यहाँ पे 90 डिग्री पे आया तो नॉर्मल भी तो यहाँ ही होगा, सीधी सी बात है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंट कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री, और एंगल ऑफ Reflection भी कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। क्लियर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे काउज ऑफ Refraction है, मतलब Refraction क्यों होता है, मैं वो भी बता देना चाहता हूँ। देखिए Refraction क्यों होता है, इस examination में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए क्या, when a ray of light passed from one medium to another medium, जब कभी भी रे ऑफ लाइट पास करता है one medium to another medium, then its speed change due to which refraction take place. क्या होता है, तब स्पीड में चेंज हो जाता है। एक चीज़ आप बताइए, जो लाइट का स्पीड आप जो वैक्यूम में है वो एयर में है, तो क्या सेम है? नहीं, सबका अलग अलग, ये डिपेंड करता है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे, ठीक है। तो क्या होता है, जब कभी भी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट ट्रेवल करती है ना, तब उसका स्पीड में चेंज आ जाता है, ठीक है। स्पीड क्या होता है उसका कम और ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, सीधी सी बात है, स्पीड चेंज हो जाता है, इसीलिए उसका हो जाता है Refraction हो जाता है, Refraction हो जाता है। कोई भी देखिए स्पीड चेंज हो जाता है, मतलब हम क्या होता है वो देखिए, रेयरर जब मीडियम होगा, यहाँ पे समझा रहे हैं आपको, यही डायग्राम को देखिए, ये डायग्राम को देखिए, यहाँ पे जो इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे तो आया वो स्पीड से, ठीक है, बट यहाँ रिफ्रैक्टेड रे क्या है, ग्लास है, ये डेंसर है, बट यहाँ क्या बाधा, मतलब बहुत डेंसी डेंसिंग पार्ट, पार्टिकल्स इसमें भरा हुआ है, बहुत क्लोज है, तो इसमें क्या होगा, स्पीड थोड़ा कम हो जाएगा, तो स्पीड कम होगा तो वो क्या होगा, उसका डायरेक्शन में चेंज आ जाएगा, ठीक है, इसीलिए होता है Refraction of light. तो अगर पूछेगा क्या काउज है, क्या कारण है कि Refraction होता है, तो हम सीधा सीधा बोल देंगे कि जो स्पीड है उसमें चेंज आ जाता है, स्पीड में चेंज आ जाने के कारण ही Refraction of light होता है, ठीक है। यहाँ पे लॉज ऑफ Reflection, ठीक है, जैसे हम लॉज ऑफ Reflection पढ़े थे लाइट में, वैसे ही लाइट में लॉज ऑफ Refraction पढ़ेंगे, ठीक है। इसका स्पेलिंग ध्यान दीजिएगा, Refraction है, रिफ्रैक्ट, रिफ, Refraction है, ठीक है, ध्यान दीजिए, यहाँ पे थोड़ा गलती हो गया है, सॉरी इसके लिए, यहाँ पे Refraction होगा, Refraction, ठीक है, Refraction, टाइपिंग में गलती हो गया, कोई इशू नहीं है। ये लॉज ऑफ Refraction है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है लॉज ऑफ Reflection. यहाँ पे क्या हो रहा है वो देखिए, ठीक है, यहाँ पे देखिए, the refraction of light obey two laws which are given below. जो Refraction of light होता है उसमें भी दो दो लॉज होते हैं, ये दो लॉज को ऑबे करते हैं, पालन करते हैं, ठीक है। तो मेनली इसके दो लॉ हैं, क्लियर से कहेंगे। तो फर्स्ट लॉ क्या है, the incident ray, the reflected ray and the normal at the point of incident all lies in same plane. ये जैसे रिफ्लेक्ट, Reflection का लॉस था फर्स्ट, वैसे ही इसका भी लॉज है सेम, कि जो भी है कौन कौन सा रिफ्रैक्ट, इंसिडेंट रे, ठीक है, सोर्स ऑफ लाइट जहाँ से आ रहा है वो, वो रे और रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल जो है वो क्या होगा, और पॉइंट ऑफ इंसिडेंट, वो सब सब एक ही प्लेन में होगा। तो सीधा सा बात है, एक ही प्लेन में होगा। चलिए हम डायग्राम में आपको दिखा रहे हैं एक ही प्लेन में कैसे होगा। ये देखिए इंसिडेंट रे आया इधर से, इधर से रिफ्लेक्टेड रे भी आ, आ, गया यहाँ से, और ये नॉर्मल है, और ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंट, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंट। तो क्या ये सब तो सब सेम प्लेन में है। अगर आप मोबाइल स्क्रीन में देख रहे हैं तो देखिए ये एक सेम प्लेन में ही है तीनों, इंसिडेंट रे ये, रिफ्रैक्टेड रे ये और ये नॉर्मल, ये तीनों एक प्लेन में है, ये देख सकते हैं आप, ये डायग्राम में क्लियर शो हो रही है, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन की कोई बात नहीं, ठीक है। सेकेंड लॉ क्या बोल रहा है वो देखिए, सेकेंड लॉ क्या है Refraction का, वो the ratio of the sine of the angle of incidence I, ठीक है, जो ratio angle of incidence I है to the sine of angle of refraction R is constant for pair of given media, ठीक है। इसका मतलब बोल रहा है जो रेशियो है एंगल आई का, साइन आई, इसको हम लोग बोलते हैं साइन आई और इसको साइन आर, ठीक है। तो जो रेशियो है साइन आई का और साइन आर का वो क्या है, कांस्टेंट, क्या कांस्टेंट होगा, ये कांस्टेंट होगा। चलिए हम इसको प्रूव कैसे करके कांस्टेंट होगा वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। मैथमेटिकली हम कैसे लिखेंगे ये कांस्टेंट होगा वो, sine I by sine R constant हो, इसीलिए साइन आई, ये साइन आई सॉरी ये देखिए ये एंगल ऊपर वाला, ये एंगल नीचे वाला, इसको बाई में करके लिखे sine I by sine R, ठीक है। यहाँ पे लिखे sine I by sine R equal to constant, ठीक है, क्योंकि वो लॉज ऑफ Refraction में है। अब इसको हम बोल सकते हैं so that sine I by sine R equal to mu, ठीक है, क्या म्यू से डिनोट कर सकते हैं, ये कांस्टेंट है, हम इसको चेंज कर सकते हैं म्यू में। तो याद रखिएगा sine I by sine R is equal to mu होगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। और जो म्यू होगा, म्यू को क्या बोलेंगे, where mu is a constant called refractive index, और जो म्यू होगा उसको क्या बोलेंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं, ठीक है। Sine I by sine R refractive index. और इसको देखिए नोट में हम क्या लिखें, second law is laws of refraction is also known as a Snell law. एक स्नेल लॉ होता है, ठीक है, हम इसको स्नेल लॉ के भी नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। सेकेंड लॉ मतलब ये sine I by sine R, इसको हम बोलते हैं स्नेल लॉ भी बोल सकते हैं, ठीक है। स्नेल लॉ अगर क्या होता है तो आप बोल सकते हैं कि second law of refraction is also called a Snell law, ठीक है। इसको हम एक तरफ से और भी लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, एन वन, ये मीडियम वन, ये medium one sine थीटा, ये ये angle sine theta, sine R भी लिख सकते हैं या तो साइन आई भी लिख सकते हैं, और यहाँ पे एन टू है मतलब ये मीडियम टू और साइन थीटा टू, ठीक है, ये पे ये, ठीक है, मतलब ये इसको ऐसे भी लिख सकते हैं मीडियम वन, इसके लिए साइन आई, ठीक है, इक्वल टू मीडियम टू, ठीक है, साइन साइन आर, ऐसे भी लिख सकते हैं, ये कोई गलती नहीं है, ठीक है। चलिए ठीक है, अब जो आगे जो पढ़ना है हम लोग को वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये वीडियो को एंड करते हैं, नेक्स्ट पार्ट आप मेरे यूट्यूब प्लेलिस्ट से देख भी सकते हैं, ठीक है, वहाँ जाके देखिए, नहीं तो फिर मैं लिंक प्रोवाइड कर ही दूंगा। ये इंपॉर्टेंट है, जितना मैं बता रहा हूँ, ये जो है टॉपिक यहाँ जो कवर किए गए हैं, इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएंगे। थ्योरी पार्ट का, थ्योरी पार्ट में बाहर से क्वेश्चन नहीं आएंगे। अगर आप इतना अच्छा से समझ जाएंगे तो EXAM में आप अच्छा छः में से छः मार्क्स सिक्योर कर लेंगे, ठीक है। Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, ठीक है, पसंद आया होगा तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करेंगे, ठीक है, वीडियोस को लाइक करें और प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करें, क्योंकि जब तक आप शेयर नहीं करेंगे तब तक और भी कोई सीख ना पाए, नहीं पाएगा, ठीक है। Thank you.